सोनीपत में गीता भवन चौक की तरफ से गोहाना रोड की और गुजने वाले वाहन चालकों के लिए बना रेलवे फ्लाइओवर रविवार को एक बार फिर से रात के समय हुई बारिश के बारिश के बाद तूट कर जमीन में धहस गया है। सूचना मिलने के बाद डिप्टी कमिशनर सोनीपत ललित सिवाच स्वैम निरीक्षन करने पहुँचे और जल्द ही पुल की स्थाई तोर पर मरम्मत करने का आशवासन दिया। समाधान प्रशासन को स्थाई रूप से करना चाहिए जो शनिवार को पुल धस गया था उसका ठीक से कारे नहीं हुआ और एक बार फिर से वो धस गया है। सड़क त्यार होचकी है, यह फलाई ओवर बली बांग रहा अभी और बहुत बड़ा आजशा किसी समय भी हो सकता है। इसकी सूचना डिप्टी कमिशनर ललित सिवाच को मिली तो वो अधिकारियों के साथ मौके पर पहुँचे और उन्होंने आशवासन दिया कि इस रेल्वे फ्लाई ओवर को वर्ष 2014 में बनाया गया था। इस पूल को बनाने के लिए नैशनल हाईवे लोक निर्मान सडक विभाग और नगर निगम द्वारा कारे किया गया था। जल्दी से काम शुरू कर दिया जाएगा, तंपरेरी काम शुरू कर दिया था। एवी ट्रेफिक के लिए फुल को बंद कर दिया गया है, रात में भी नहीं जाएगा तिन में जाएगा, प्वर विलर्ष और खोटे विकल्स के लिए। सब दे मीडिया ने भी काफी बात उप्वाई थी और दुपांदारों ने भी रोज प्रस्मिट किया था। उसके बाद खानापुर्टी की कि जिसकी वज़े से इसके लिए। पी एंडार ने और मुनिस्पल कोर्परेशन ने मिलके बनाया है। तो बेस्ट पोसिबल वे आउट होगा तो कर देंगे। आज पब्लिक को कोई इंकन्विनियंस ना और ट्राफिक चलता रहे। दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें। जादा से जादा लोगों को वोटसप, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेस्बुक पर शेयर करें। और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। और हाद दोस्तों पास में लगे बैल आइकॉन को जरूर दबाएं। ताकि जब भी कोई नए वीडियो चैनल पर आए, उसका सीधा संपर्प आपके फोन से हो जाए। आप हमें ट्वीटर, इंस्टाग्राम, फेस्बुक पर फॉलो भी कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। देश दुनिया की खबरों के लिए हमारी वेबसाइट ssgjdnews.com पर लॉगिन करें। जैहिंद वंदे मातरम।